हाय गाइस, मैं pardeep sharma आपका स्वागत करता हूं daily current affairs के सेशन में। आज है 27 मई और आज हम बात करेंगे 27 मई के टॉप मोस्ट current affairs के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने एस आई डी एम और एम एस एम ई के ई कंक्लेव की अध्यक्षता की? तो यहाँ पर आप फोटो में देख सकते हो कि राजनाथ सिंह के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा राजनाथ सिंह, तो बी इसका राइट आंसर है। तो अब एस आई डी एम की फुल फॉर्म क्या है, यहाँ से यह क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। तो एस आई डी एम की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, society of Indian defence manufacture इसकी फुल फॉर्म है। या फिर एम एस एम ई की फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है, तो मैं आपको एम एस एम ई की फुल फॉर्म बता देता हूँ, micro small and medium enterprises इसकी फुल फॉर्म है। यह e conclave business continuity for M S M E in defence and aerospace sector के लिए आयोजित कराया गया है। तो आपको पता होना चाहिए यह कंक्लेव क्यों कराया गया था। तो एम एस एम ई के डिफेंस और एरोस्पेस सेक्टर के लिए इसका आयोजित कराया गया था और इस ई कंक्लेव में 800 से ज़्यादा इकाइयों ने भाग लिया है, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। अब एम एस एम ई की स्थापना कब की गई थी? तो 2007 में इसकी स्थापना की गई थी। और एस आई डी एम के अध्यक्ष कौन है? जयंत डी पाटिल इसके अध्यक्ष हैं। जयंत डी पाटिल इसके अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई ओ सी ने स्वास्थ्य में सुधार के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने अपने खिलाड़ियों के स्वास्थ्य में सुधार के लिए डब्ल्यू एच ओ के साथ समझौता किया है। तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, तो इसकी स्थापना कब की गई थी? तो आपका यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, इसकी स्थापना अठारह सौ चौरानवे में की गई थी। ओके, अब बात करते हैं आई ओ सी की स्थापना किसने की थी, तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। पियरे डी कुबर्टिन ने इसकी स्थापना की थी, कब? अठारह सौ चौरानवे में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। और इसके इस समय अध्यक्ष कौन है? थॉमस बॉक इसके अध्यक्ष हैं, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं डब्ल्यू एच ओ के बारे में। तो डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 1948 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड जिनेवा में है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और इसके अध्यक्ष का क्या नाम है? टेड्रोस अधनोम इसके अध्यक्ष हैं। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की खुडोल पहल को दुनिया के top 10 पहलों में शामिल किया गया है? तो इसका राइट आंसर है मणिपुर। मणिपुर की खुडोल पहल को दुनिया की top 10 पहलों में शामिल किया गया है और इस पहल को top 10 पहलों में शामिल United Nation Secretary General on Youth द्वारा किया गया है। तो आपको पता होना चाहिए United Nation Secretary General on Youth के द्वारा इसको शामिल किया गया है। तो खुडोल पहल को इम्फाल स्थित एनजीओ या आल द्वारा इसकी शुरुआत की गई है। किसके द्वारा स्टार्ट की गई है? एक एनजीओ या आल द्वारा इसकी शुरुआत की गई है। किसकी? खुडोल पहल की। तो खुडोल पहल यह बच्चों और एचआईवी से पीड़ित लोगों या फिर दैनिक मजदूरों को भोजन, स्वास्थ्य और स्वच्छता की आपूर्ति कराता है। खुडोल पहल जो कि या आल के द्वारा स्टार्ट की गई है। और इसके संस्थापक का क्या नाम है? तो मैं आपको इसके संस्थापक का नाम बता देता हूँ, सदम हज बम इसके संस्थापक हैं। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 2017 में इसकी स्थापना की गई है। अब मणिपुर के बारे में कुछ स्टैटिक GK के बारे में बात कर लेते हैं। इसकी कैपिटल का क्या नाम है आपको पता होना चाहिए। मणिपुर की कैपिटल है इम्फाल और यहाँ के सीएम का क्या नाम है? एन बीरेन सिंह यहाँ के सीएम है और नजमा हेपतुल्ला यहाँ के राज्यपाल है। ये चीज़ें आपको पता ही होनी चाहिए। अब यहाँ के एक राष्ट्रीय उद्यान जो कि अक्सर बार बार पेपर में पूछा जाता है, केबुल यहाँ का एक राष्ट्रीय उद्यान है जो कि पेपर में पूछा जाता है। ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर लोकसभा सीटें कितनी है? लोकसभा सीट है यहाँ पर दो, राज्यसभा सीट है एक और विधानसभा सीट है यहाँ पर साठ। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। लोकसभा की सीट है यहाँ पर दो, राज्यसभा की सीटें हैं एक और विधानसभा की सीटें हैं यहाँ पर सिक्सटी। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश ने आईआरडीसी सेंटर का उद्घाटन किया, उनका क्या नाम है? तो सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश का यहाँ पर नाम हमें बताना है। तो इसका तो उनका नाम है ए के सिकरी। तो ए के सिकरी के द्वारा आईआरडीसी सेंटर का उद्घाटन किया गया है और यहाँ पर आप फुल फॉर्म भी देख सकते हो कि इंडियन डिस्प्यूट रेजोल्यूशन सेंटर। तो अब हम जान लेते हैं कि आईआरडीसी सेंटर है क्या। यह एक इंडियन डिस्प्यूट रेजोल्यूशन सेंटर है और जो कि कागज रहित है। यह एक सॉफ्टवेयर है जो कि ई फाइलिंग के लिए 24 घंटे ओपन है, जैसे कि पंजीकरण, ई पेमेंट, जैसे किसी पार्टी को नोटिस भेजना या फिर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर सुनवाई या फिर ऑनलाइन मीटिंग उपलब्ध कराना। अब बात कर लेते हैं आईआरडीसी के अध्यक्ष का क्या नाम है। मेहर एस राठी इसके अध्यक्ष है। मेहर एस राठी इसके अध्यक्ष हैं और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और इसकी फुल फॉर्म क्या है? Indian dispute resolution centre. अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाना किमुरा का हाल ही में निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित थी? तो आप यहाँ पर इनकी फोटो देख सकते हो कि यह जापान की एक पेशेवर पहलवान है जिनका नाम है हाना किमुरा, जिनका भी निधन हो गया है। इन्होंने 2016 में Japan pro wrestling junior plate में अपना पहला खिताब जीता था और 2019 में स्टार्टअप में यह शामिल हो गई थी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी इसका राइट आंसर है, यह एक रेसलर थी। अब बात कर लेते हैं कुछ और शख्स के बारे में जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। तो मैं आपको बता देता हूँ, बॉलीवुड के एक एक्टर मोहित बघेल का अभी हाल ही में निधन हो गया है। किस कारण से? कैंसर के कारण से इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। और आपको पता ही होगा ऋषि कपूर भी बॉलीवुड बॉलीवुड के एक फ़ेमस एक्टर थे, इनका भी अभी हाल ही में कैंसर के कारण से इनका निधन हो गया है और इरफान खान भी आपको पता ही होगा, इनका भी कैंसर के कारण से निधन हो गया है। तो अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है नवरक्षक पीपीई किट किसके द्वारा तैयार की गई है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए, भारतीय नौसेना के द्वारा नवरक्षक पीपीई किट तैयार की गई है। अब इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं, जैसे कि यह किट कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ाई के लिए बनाई गई है और इस किट में जल वाष्प को बाहर निकालने और अंदर आने से रोकने की क्षमता है। अब यह किट किसके द्वारा बनाई गई है? तो यह मुंबई के नौसेना के द्वारा बनाई गई है, जिन जो कि इंस्टीट्यूट ऑफ नेवल मेडिसिन के सर्जन है, जो कि लेफ्टिनेंट अर्नब घोष। तो अर्नब घोष ने इस किट को बनाया है, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और नौसेना के प्रमुख का क्या नाम है? तो एडमिरल करमवीर सिंह नौसेना के प्रमुख है, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। और आप मुझे सभी कमेंट बॉक्स में बताइए कि प्रत्येक वर्ष नौसेना दिवस कब मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया वार गेम सेंटर का उद्घाटन किसने किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा योवेरी कागुटो भी इसका राइट आंसर है। तो योवेरी कागुटो के द्वारा इंडिया वार गेम सेंटर का उद्घाटन किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो इसका उद्घाटन कहाँ पर किया गया है, तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए, जिंजा जिले में। ये कहाँ पर पड़ता है? युगांडा में। तो युगांडा के राष्ट्रपति यावेरी कागुटा के द्वारा इंडिया वार गेम सेंटर का उद्घाटन किया गया है। अब इसके बारे में कुछ देख लेते हैं। यह एक प्रकार की गेम है जो कि युद्ध को वास्तविक रूप प्रदान करता है। इंडिया वार गेम सेंटर क्या है? यह एक गेम है जो कि युद्ध को वास्तविक रूप प्रदान करता है। और भारत ने इंडिया नाम का वार गेम सेंटर यूपीडीएफ को सौंप दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि यूपीडीएफ की फुल फॉर्म क्या है, युगांडा पीपल्स डिफेंस फोर्सेस को सौंप दिया है किसने? भारत ने। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व थायराइड दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि वर्ल्ड थायराइड डे प्रत्येक वर्ष 25 मई को मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ पे बी, तो बी इसका राइट आंसर है। अब बात करते हैं थायराइड के बारे में। तो थायराइड एक गले की ग्रंथि है और इससे एक डिसीज भी हो जाता है जो कि गले में होता है, तो आपको पता होना चाहिए इसके बारे में। और गले में यह कहाँ पर पाई जाती है? यह इंडोक्राइन ग्लैंड में पाई जाती है। इससे टी एस एच हार्मोन निकलता है जिसे बोला जाता है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। क्या बोला जाता है? Thyroid stimulating hormone. तो आप मुझे सभी कमेंट बॉक्स में बताइए कि थायराइड की कमी से कौन सा रोग होता है और थायराइड की अधिकता से कौन सा रोग हो जाता है। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिलिट्री जेंडर एडवोकेट अवार्ड से सम्मानित पहली भारतीय महिला का क्या नाम है? तो यहाँ पर आप उनकी फोटो देख सकते हो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मेजर सुमन गवनी को मिलिट्री जेंडर एडवोकेट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और इसे सम्मानित कौन करेगा? तो इन्हें यूएन सम्मानित करेगा। यहाँ पर आपको पता होना चाहिए इस अवार्ड को कौन प्रदान करेगा, तो यूएन इस अवार्ड को प्रदान करेगा।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें और साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको करंट अफेयर से जुड़ी जानकारी मिलती रहे। धन्यवाद।